ब्रह्मचार का पालन करना है, यदि आपने 90 दिन की सपत ले रखी है, तो आईए आपको 90 दिन में क्या क्या आप करें, इसके बारे हम बात करती है, जिससे आपको ब्रह्मचार का फाइदा हमेशा हमेशा रहेगा। ये 90 दिन आपका जीबन बदल लें, बहुत साइधा करेगा, इतना समय काफी होता है लोगों के लिए, आपको नई आदत डालने के लिए 90 दिन मतलब 3 महीने इनफ हैं, इसमें सबसे नमर बन मैं आपको बताता हूँ, सुबह 4 वजे तक आपको हुट जाना है, आलस नहीं करना है, सुबह जैसे ही आप उटे हैं, सबसे पहले आँके बंद करके 15-20 मिनट या 30 मिनट तक डायत्री मंतर का जाप सुरू करते हैं, इसके बाद सर्दियों का मौसम है, तो हलका गरम पानी, गरिमियों का समय है, तो नलके पानी आपको बहुत अचरेगा, बिलास के स्तान पर यदि आप लोटे से पानी पियें, तो सबसे अच्छा होगा, यदि सुबह उटते ही, आपको सौच के लिए जाना है, तो भी आप जा सकती हो, सौच यादी से ब्यतो होने के बाद साब दरी बिचा लें, उस पर सांती से बैठ जाएं, पैरों के एकसाइज करें, ऐसा करने से पैरों में रक्त का संचार अच्छी प्रकास से फिराम हो जाएगा, पैरों के सचूद, एकसाइज के बाद आराम से बैठ जाएं, चाहें तो आलती पालती लगा कर आप बैठ सकती हैं, अब आपको कुछ सांस लेनी हैं, सांसों की एक्टिविटी करना हैं, जैसे लंबे गहरी सांस लें, छोड़ने की आदर डालें, आप सांस ले सकती हो, छोड़ भी सकती हो, और सबसे मोश्ट इंपोटेंड, दोस्तों आप लगातकार अपने लच्ची की तरफ बढ़ते जाती हैं, तबी आपको ये पढ़नाम अच्छा रिजल्ट मिलेगा, तीन महीने में आ आप बुलकूल फ्री सोच कियोंगे, आपको समझ में आएगा कि ब्रह्मचार का पालन क्या है, आप मैंने इस वीडियो में आपको बताया है, उस बातों पर हमेशा अध्या रखना, अगर आपने सपत ली है, कि मुझे कुछ करना है, मुझे सपत लेनी है, तो मुझे उसको पूरा भी करना है, आपको कुछ अलक्सा नहीं करने है, आपको ही करना है, जो मैंने आपको बताया है, और जीवन में आनंदित हमेशा रहोगे, कोई परिसान ही नहीं आएगी, कोई भी, अब दोस्तों के साथ मैं सीर कीजिए, और चैनल को जरूल सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आपको नहीं नहीं वीडियो मिलती रहें, जो आप ब्रह्मचारी का पालान, आप एक्साइज करना चांती हैं, बोडि बनाओ चांती हैं, आपको बहुत साथा करेगा है चैनल, तैंक्यू फो वाच्चिंग मैं बीडियो, जै हिन, जै भारत.